तो वास्टप गाईश ते कैसे भाई लोगों ते एक और व्लोग वीडियो के संद मैं आपके साब ने हाजीर हो चुकड़ा और आज मैं आपको इक चीज बहुत ही बढ़ी बढ़ी चीज़ दिखाने वाला हूं जैसी कि आपको पता हूँ इस कुछ हवते पहले है दो से तीन हवते पहले हैं मैंने यहां पे डिस्पोजिल की ग्लास में छे पॉंदे लगाए थे शे लगाये थे ककड़ी के तो आज मैं देखने चाहरा हूं भाई वो कैसे है और वे अभी तब अभी ताव यह नहीं हुग ह वैसे मैंने देखा था यह उग चुके हैं बहुत अच्छी तरह कि उग गया है भाई मुझे बहुरोजा नहीं था कि उग जाएंगे मेरे आज से पर भाई मैंने लगाया है तो फ्रबा पानी पर डाला था और बाकी केर भी करी थी तो अब हम देखते हैं कि आप दिखाता हू अगर आप चैनल पर नहीं हो तो चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लेना ताकि मैं ऐसी व्लॉग वीडियो अफले रोज रोज अप्लोड करते रहा हूं ठीक है तो चला हम देखते हैं आप गाड़न में जाके देख लेते हैं कि यहां पर कैसा है सब कुछ तो गाइस यह में आज चुका ओं देखिए ढाई और यहां पर मैंने फिलाल जो दो पहुंडे यहां पर बचे यह इन जिनको मैं थोड़ी से उसमें लगाया था तो आ हम यहां इह सब यह है जी कर दोले के मैं जिसक्कर हां लगा था आप पेड़ पीला होने लग गया है तो में श्रीट कर देना चाहिए तो देखिए कि दो जो मैंने निकाल के यहां पर लगा है देखिए एक पॉदा यह है और दूसरा वाला वह है जब का इसमें इनको श्रीट किया था जमन को इसी में रखा था उनके भी जो पॉदे थे पत्ते है कि इसले की से पीले पीले हो गैते तो मैंने किका इनको श्रीट कहता अब ही देखिए बिल्कुर आप़ नहरा रहरा रहा है बहुत बढ़िया हरे हो चुक है आप इस वाले को देख सकते हूं ठीक है यह बने बाइस यहां पर रमेल लगा है इस वाले फेड़ पिड़ को म लगी हुई है अब इनको मैं ने थोड़ा लगाना है तो इसमें इस पुल भी आ रहा है तो इसमें पूल भी आहा है और यहां पर देख्ते हैं इसके लिए बहले हमने स्टैंड बनाना पड़ेगा कि कि लिए अगर आप इनको आइसी छोड़ दोए तो इसमें मुस्कील है कि बीज आया पाएगा और फल आपको मिलेगा तो इसलिए आपने क्या कहना है इनके लिए एक स्टेंड जरूर बनाना है तो गाइस कैसा आपका दिन जा रहा है आज कैसा दिन जा रहा है फ्राइड़ आपका कैसा जा रहा है तो नीचे कमेंट करके जरूर बताना और चैनल को ज रहने रहना है चैनल को सब्सक्राइब करना है तब तक लोग मिलते हैं नेस्ट वीडियो में जय हिंद जय भारत जय नीम को रिमाराज